शनिवार को धन प्राप्ति के उपाय। शनिवार को धन प्राप्ति के लिए विभिन्न धार्मिक और ज्योतिषीय उपाय अपनाए जाते हैं। यहाँ कुछ महत्वपूर्ण और प्रचलित उपाय दिए जा रहे हैं जो शनिवार को धन प्राप्ति के लिए लाभकारी माने जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। आज हम बात करेंगे शनिवार को धन प्राप्ति के कुछ अद्भुत और प्रभावी उपायों के बारे में। अगर आप भी अपनी आर्थिक स्थिति को सुधारना चाहते हैं और धन की वृद्धि करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। चलिए शुरू करते हैं। पहला उपाय है shanidev की पूजा। शनिवार को shanidev की पूजा करने से उनकी कृपा प्राप्त होती है। पूजा के लिए shanidev की प्रतिमा या चित्र को सरसों के तेल से अभिषेक करें। काले तिल, उड़द और लोहे का दान करें। shanidev के मंत्र शन शनैश्चराय नमः का 108 बार जाप करें। नीले या काले रंग के वस्त्र पहनें। इससे shanidev प्रसन्न होते हैं और उनकी कृपा से धन की वृद्धि होती है। दूसरा उपाय है पीपल के वृक्ष की पूजा। शनिवार को पीपल के वृक्ष के नीचे तिल के तेल का दीपक जलाएं। वृक्ष के चारों ओर सात बार परिक्रमा करें और नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। इससे आर्थिक समस्याओं का निवारण होता है। तीसरा उपाय है काले घोड़े की नाल को घर के मुख्य दरवाजे पर लगाना। इसे शनिवार के दिन लगाना शुभ माना जाता है। यह नकारात्मक ऊर्जा को दूर करता है और धन की वृद्धि में सहायक होता है। चौथा उपाय है हनुमान जी की पूजा। हनुमान जी की पूजा करना भी shanidev की कृपा प्राप्त करने का एक उत्तम उपाय है। हनुमान चालीसा का पाठ करें और हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का तेल अर्पित करें। यह उपाय आपके धन और समृद्धि को बढ़ाएगा। पांचवा उपाय है काले कुत्ते को रोटी खिलाना। शनिवार को काले कुत्ते को सरसों के तेल लगी रोटी खिलाएं। यह shanidev को प्रसन्न करने और धन प्राप्ति के लिए किया जाता है। छठा उपाय है नीलम रत्न धारण करना। ज्योतिषीय परामर्श के अनुसार शनि ग्रह की शांति के लिए नीलम रत्न धारण कर सकते हैं। इसे शनिवार को शुभ मुहूर्त में धारण करें। सातवां उपाय है जरूरतमंदों की सहायता करना। शनिवार को गरीब और जरूरतमंद लोगों को काले वस्त्र, छाता, जूते और भोजन का दान करें। यह shanidev को प्रसन्न करने और उनकी कृपा प्राप्त करने का एक उत्तम उपाय है।
आठवां उपाय है लक्ष्मी जी की पूजा। शनिवार को महालक्ष्मी की पूजा भी धन प्राप्ति के लिए लाभकारी होती है। लक्ष्मी जी के श्री हरि श्री महालक्ष्मय नमः मंत्र का जाप करें। उनके लिए कमल का फूल और लाल वस्त्र अर्पित करें। shanidev की पूजा। शनिवार को shanidev की पूजा करने से उनकी कृपा प्राप्त होती है। पूजा में निम्नलिखित चीजों का उपयोग करें। shanidev की प्रतिमा या चित्र को सरसों के तेल से अभिषेक करें। काले तिल, उड़द और लोहे का दान करें। shanidev के मंत्र शन शनैश्चराय नमः का 108 बार जाप करें। नीले या काले रंग के वस्त्र पहनें। दो पीपल के वृक्ष की पूजा। शनिवार को पीपल के वृक्ष के नीचे तिल के तेल का दीपक जलाएं। वृक्ष के चारों ओर सात बार परिक्रमा करें। नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। तीन काले घोड़े की नाल। काले घोड़े की नाल को घर के मुख्य दरवाजे पर लगाएं। इसे शनिवार के दिन लगाना शुभ माना जाता है। यह नकारात्मक ऊर्जा को दूर करता है और धन की वृद्धि में सहायक होता है। चार हनुमान जी की पूजा। हनुमान जी की पूजा करना भी shanidev की कृपा प्राप्त करने का एक उत्तम उपाय है। हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का तेल अर्पित करें। पांच काले कुत्ते को रोटी खिलाना। शनिवार को काले कुत्ते को सरसों के तेल लगी रोटी खिलाएं। यह उपाय shanidev को प्रसन्न करने और धन प्राप्ति के लिए किया जाता है। छह नीलम रत्न धारण करना। ज्योतिषीय परामर्श के अनुसार शनि ग्रह की शांति के लिए नीलम रत्न धारण कर सकते हैं। इसे शनिवार को शुभ मुहूर्त में धारण करें। सात जरूरतमंदों की सहायता। शनिवार को गरीब और जरूरतमंद लोगों को काले वस्त्र, छाता, जूते और भोजन का दान करें। यह shanidev को प्रसन्न करने और उनकी कृपा प्राप्त करने का एक उत्तम उपाय है। आठ लक्ष्मी जी की आराधना। शनिवार को महालक्ष्मी की पूजा भी धन प्राप्ति के लिए लाभकारी होती है। लक्ष्मी जी के श्री हरि श्री महालक्ष्मय नमः मंत्र का जाप करें। उनके लिए कमल का फूल और लाल वस्त्र अर्पित करें। इन उपायों को श्रद्धा और विश्वास के साथ करने से shanidev की कृपा प्राप्त होती है और धन की वृद्धि होती है। ध्यान रखें कि सभी उपाय सच्चे मन और निष्ठा के साथ किए जाने चाहिए। तो दोस्तों, ये थे शनिवार को धन प्राप्ति के कुछ प्रभावी उपाय। इन उपायों को श्रद्धा और विश्वास के साथ करने से shanidev की कृपा प्राप्त होती है और धन की वृद्धि होती है।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। आपका दिन शुभ हो।